सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लेक करें असलाम अलेकुम नाज़ीन प्रोग्राम नियूस लाइन के साथ मैं हूँ आपका मिस्पान मताहिश जलीज खान नाज़ीन आज बाचीत का जो अगाज है वो दौरा चीन से शुरू होगा खान सबका दौरा चीन जो दौरा अमरीका के बाद एक अहम मजबत दौरा देखा गया है आजका उनका पहुंचे है उनने काफी ने तारीफ भी की है चीन के गयादत की जिस तरह से उनका वहाँ पर गौड आफ उनर पेश्किया गया उनने वहाँ पर और आर्मी चीफ भी उनके साथ वहाँ पर मौज़ू थे हलनके खान सबसे पहले हम पर आर्मी चीफ पहुंचे कहा जा रहा है कि खान सबके बाद पहुंचे अच्छे जो महाल में मुलाकात हुई काफी लोग उन से मुतम पालजबहीं मौझूत Μायाइन जो पाकिस्तान के मौजूदा स्यासी चुर्श हाव यो भारत के साथ तालुकाइब हैं उनको बेहतर करने लिए या कश्मीर के ऊपर बाचीत कर रिदे के लिए और खानसाब निकाए के मुदी से जब तक बात नहीं होगी जब तक वो कश्मीर से कर्फियू नहीं हटाते। कर्फियू के उपर भी यूएन में भी काफी बड़ी उन्होंने तक्रीर की थे 27 सप्टेंबर को वो भी उसी तनाजर में आज चीनी कैरत से भी बात की गई इसके साथ साथ दूसरा जो मुदा है वो सीपैक का है आज सदर मुमलेकत ने सीपैक अथारिटी के आर्डिनेस पर दस्तखत किये हैं एक कमीटी जो है वो काइम कर दी गई है खानसाब उसके चेरबें होंगे और वो वजीराजम आफिस से ही आपरेट की जाएगी इस पर ही ब भारत ने कश्मीर पर कभजा करने की कोशिश की थी और हम उसको एहतजाज या बलैक डे के तौर पर मनाते हैं तो इस दन एहतजाज करना भी सही ने दूसरी जाने मौलाना साथ के खिलाफ एक दरखास दायर कर दी गई है कि वो जिस तरह से एहतजाज करने जा रहा है लौक पहले मने हैं नुसरत वाहित साइबा है पाकिसां दरीघन साफ साफ का तालॉक है अए मजबत रहा है उन्होंने काफी अच्छे अंदाध में बिटिंस कीम आपर कशमीर का मुदम भी उठाया, पाकिसान की मेशिक्ट के हวाले से बात की, कैसे देख रही हैं, क्या जो पाकिसान के משले मसायल हैं, मेशिक्त को लेकर तालुकात के हवाले से सिफारि़ तालुकात, बैतर होंगे. कर्फ्यू खतम हो, अल्मूस्ट दो महीने हो गये हैं, कर्फ्यू लगावाई, तो कर्फ्यू खतम होना चाहिए, लोग अपनी नॉमल जिन्दगी शुरू करें वहाँ पे, वह पहले भी 70 साल से वहाँ पे रह रहे हैं कश्मीरी, अप इंडिया मातहद, लेकिन अब उन्होंन की इस तमाम कश्मीर की चीजों का इंपक्ट पड़ा है, क्योंकि उनके सरहत के साथ अलाका है, जिसके वह पर कब्सक किया गया है, तो चीन भी एफेक्टिट है इस बात से, तो इस वक्त जो है, एकॉनमी को बेहतर करना और बाकी चीजों के लावा, क्योंकि कि कश्मीर का वह बहुत इफेक्ट करेगा जो बातचीत होगी इनलों की वह बहतर उसमें जा चकेगी किसी कंक्लोजन पर पहुंचेंगे कि कि क्या प्यान लेकर क्या गए खान साब कि यह तो खेर बातचीत होगी तो पता चलेगा कि सबसे बड़ा तो यह है कि इन्वेस्मेंट आनी कि अधिया से नियरी जो पहले करॉप्शन हो रही थी उतनी करॉप्शन शयद आज भी होए एक Isma Musi Patas नहीं कि जो पहले करॉप्शन हो रही थी उतनी करॉप्शन हो एक बटास सामने यह के कि इनके खिलाफ भी आख आसासे चुपाने चुपाने की जो मामला था ख़ाज चव्धुरि से जो मेरे पास आ गया है में वह दूत जी पहरत का लोगा है वह घॉन पीसा हो थी जा होाइं वह जी उसके उसके बाती कि अगर कुछ सफाई करनी है किसी जगह की तो अपने घर से शुरुवात कर दो तो अगर कोई एक चोरी करता है तो वजीर आजम भी चोर होता है तो क्या वह भी चोर कहलेंगे अब उनको तो जोर नहीं कहा जा सकता, आपको बता है कि वो इस्टेइलिश्ट थी कि अपने अपने अलफाज है, पहले कहा जाता है, यह वो खान साथ करने वाली थी कि सियासत में आप बहुत सारी स्टेटमेंट्स देते हैं, और फिर वो आपके ओपर ही आखी पड़ जाती ह तो खान साथ क्योंबर पड़ गाया कि अबस्ते हैं, आपको पता है खान साथ को पड़ पर पड़ गाया है, यह नहीं कह रहा है कि उनकी जुम्ला कोड कर रहे हैं कि कारा हैं, अगर इस दफ़ा हुए वजरा हुए तो खान साथ भी चोर कहलाएंगे, लेकिन अगर वजरा ह किया है कुछ पास्ट में तो उनको उनका हिसाब जरू लिया जाएगा हम चीन पे तेखेद तो चीन के दौरा जो है वह एक तो एकॉनमी के हिसाब से था कि वहां से इन्वेस्मेंट आए और सारी चीज़े हो ताकि पाकिस्तान का उपर जाए और जो सीपैक का सबसे बड़ा और सीपैक को लपेड दिया है खान साब ने और बिलकुल खतम हो गया है और कोई काम नहीं हो रहा तो उसका सब लोगों को नजर आ रहा है कि उसके अपकाम होगा और सीपैक जितनी जल्दी मुक्तलिफ इसके मिराहिल जाए और शूरू हो सकी वह उसको किया जाएगा ठीक ह इसके मिराण साब के अंडर तमाम चीज़े होंगी तकरुरिया तबातले और जो भी एहकामात देने होंगे खान साब देंगी इसका क्योंकि अब बात हो रही थी फाद चोधरी पे क्योंकि कुछ दिन पहले एक रालिटी हकीकत बता रहो आपको कुछ दिन पहले फाद इसके मिराण के वीजन है जो कि वीजन काई दियार्था में है तौपिक यह ही है हमारा के दौरा चीन हुआ है यह तो टौपिक बिल्कुल लाग हो जागा ना हमारे ही से आपको बात हो रही थी तो मैं थोड़ सा बता रहा हु हाकाइक ना लोगों को पता होना चाहिए कि फ रहा है इा इमरान खान वीजन हैं वो काई जौसम के मजार हर वजी यह दो प्ता है जब ब्याप दौरे की बात कर लिट है जब ही झन हमारे मुल्क में चोर हैं in hospitals नीमें in support, we have corruption, we have money laundering in position जो भी मुल भी में थे वहाँ अथार है वहाँ ने ने सार माल नहीं में उस्कोर का है आंहीं हमारे मिल्ग में खात्न अधोर कोत्ती है इस प्रवान मिल्स अगराल के तो यहाँ वाँ भी में तू आनी है सब चोर ने डाकू हमें भीग दे तो 300 मिलियन मिलियन कठे करके इस मुल्क में लिया है सौधी अरफ से 300 मिलियन का अधार तेल ले करा है यहां केश बेचा और बात यह के मेंगे दामों बेच दिया फिर यहां वजीर आजम का यहां हालत इसी है यह बनी विये बार यहां के वजीर आजम साब हमारे पसकत से अगर यहां वहां डेलिकेशन आता है या कोई रिखावस हा जाता है तो नि stör यहां से ट्रैवरी की जो है वो हिजमेदारी अदा करते मैमान वाजी में 10 के बतानीओ उसके बात भी देख रहे होंगे ड्रेवरी तक की वजीर आजम की जिमेदारी है चाहिए वो किंग है सौधी अरब से चाहिए मसकत से कोई शेख है ड्रेवर वेतरिन जो है वो अपनी जिमेदारी से नहीं देखें यह वो मौका होता है जब आप आराम से बात कर सकते हैं फिर ult захक लिए इसके अख करता है यह कौम देख रही है जब इस किसम का क्रैटरिया हो तो अपके पोस्ते मिलस्तु बहुत तेज हैं यॉकों बहुत जादे तो जो कुछ हो रहा है, जो कौम को कोई अगर हो तो पिछले तीस साल से ही घूमत कर रहें, श्चे 15 साल से तो definitely कर रहे हैं, जाके अपने शुह हैं अगर इनको कौम को दुख था मैं यही सवाल आप से करना चाहूंगा एक तरफ दौराचीन खान सब्का दूसर जानब सदर मुमलिकत ने और्डिनस पे दस्तखत की किसी मौके की तलाश थी कि आये तो हम इस पे सी पेक के हवाले से कमेडी बनाए और पिर उसको ऑपरेशनल करें मौके की तलाश नहीं थी इसको चीज को एक रेगुलेशन के हिसाब से चलना चाहिए क्योंकि आपने देखा जिस तरह मेरे खाल में जर्दारी साब का आईडिया था उसके बाद नून लिगने किस तरह उसको थोड़ा बहुत आगे बढ़ाने कोशिक की फिर चीज़ें बैट पर हमारी हुकूमत आई उस वक्त भी शुरू में कुछ हुआ फिर उसके बाद हम बैट तो आप कम असका बहुत यह चीज़ होगी कि दस्तखत हो गये हैं सदर ममलिकत के और एक प्रोग्राम बना लिया जाएगा कि इस वक्त यह करना है इस वक्त यह करना है उसके हिसाब से आई डॉलर्स लेका है वोटवर आप यह देखें आई नहीं नहीं होते हैं और जब नहीं होते देखें अब बाहर होके आप इस तरह का अंदाजा नहीं लगा सकते कि इस हद तक करफशन है कि कोई कोई महकमा कोई इदारा कोई चीज जो है वह प्रॉफित में जाना तो बह कि आप यह देखें कि स्टील मेल है, पी आई एए है, रेडियो पाकिस्तान है, पी टीवी है, मोटर वेक है पोस्टिन्स हैं, इनको तीन तीन दफ़ा गिरवी रखके पैसा लेके खाया जा चुका है, मुल्क में पैसा नाम की चीज नहीं था, वो आगर जा के कहते हैं करफ कर सकते हैं, तो क्या दुनिया को नहीं पता कि पाकिस्तान में कितनी करफशन हुई है, पानामा लीग जो आया है, तो क्या दुनिया को नहीं पता था किसलिए वो सब को चुआ है, यह जदारी साब जो पैसे भेज रहे थे, मॉडल्स के जरीए और दूसरे लोगों के से पाकिस्तान कहां कहां चला गया, आप देखें, ग्रेय लिस्ट में हैं, ब्लैक लिस्ट में जाने वाले थे, तो उस चीज को भी तो बचाना है, दुनिया को बताना है कि हम क्यों ग्रेय लिस्ट पे थे, हम सब कुछ कर सकते हैं, ग्रेय लिस्ट के एक नॉमल हुकूमत की बुरे नहीं है, सारे पाकिसानी बुरे नहीं है, सारे पाकिसानी बुरे नहीं है, they wanted to work for Pakistan, और पाकिसान को तरक्की देना चाहते हैं, लेकिन अगर इस तरह के अगर प्राइमिनिस्टर ने बात की है जाके तो इसमें मैं नहीं समझती कोई ऐसी अचंबे वाली बात है क्योंकि उनको पता था, जहां तक समझ में आता है कि अंदुरूणी अगर मामला देना तो बैटके जादा जादा, नहीं जादा, मैं आपकी तरह आऊंगा, एक तरह मैं आपने जिस तरह कहा है कि ग्रे लिस्ट में है, ब्लैक ग्लेस्ट की जा रहे थे और पाकिस्तान ने कुछ अच्छा इमिश दिखाया तो बच गए है, तो क्या पिशली हुकूमत के नुकसानात हैं, पिशली हुकूमत ने कोई काम नहीं किया, ग्रे लिस्ट के हवाले से बाग्सान और घुझ ग्रिलस्ट में पाकिस्तान वहां का रुकून बनने की कोशिश करें पाकिस्तान तो कोई रुकून नहीं है झाले के जसिफाय करें जब यह आया थे मुल्क पर करदा कितना था, अगर नहीं तो मैं कीलिए करता हूँ, शुबीस हदार अरब इस 34,000 और इच्ति तकाफ यह जो किलकुलिशन है रहा रहा हुँ चौनतीस और रभ 10 और डालर पता है नों यह वह बढ़ा दी है फिर ओलना नहीं है कि महिए बर्कपा कर दी तीन 300 मिलियन कठे कर विए लेकर आगें तो ये सब चीज़ें तो सामने दूसरा इमरान खान साथ पहले आल लेडी एक KPK के हकोमत समाल चुके थे उनको पता था कि बात ये कि क्या क्या यहां मसाइल हैं इस मुल्क के अंदर तो इस कौन को क्या जुगती के लालबती के पेशे लगाने की कि सुनेरे खौफ दिखाने क कि बेवकूफ बड़ाने कि यहां पर पीडिया के मुतना तो प्रणा थे जो पाकिस्तान की महिशत आपके सामने जहां खड़ी थी और जो इसके लावा अगर बात करूँ बुटकी को जब मरवाया जो बुलचस्तान के अलाए थे अब तो मैं अगर बात करूँ इनको तो आ कि अधा इनको सब कुछ समला हर चीज ठीक मिली लेकिन उसके अब करी किसने मेरा सवार इवब ठीक करी किसने रागाए थी करी किसने अफने तमाम जमातों ने मिलके एक अपी सी बुलाई थी और आपको पता होगा कि नेश्व एलेक्षिन प्लैन सबसे पहले सब्से पहले स कि उसी पेकज औरिनस उस पे दस्ताखत हुए क्या किसी मौके की तलाश थी जो इस अदर नाजिक आ जाने था जाने थे क्या मौके की इसी मौके की तलाश की जा रही इस पर बात करेंगे ब्रेक के बात हमारे साथ रहीगा वेल्कम बेक नाज़ीन बात हो रही थी ब्रेक से पहले वजीर आज़ाजा इमरान खान के दौरा चीन, तीन रोज़ा दौरा चीन है उनका और वहाँ पर आर्मी चीफ वजीर खारज़ाविन के साथ मौजूद हैं, पाकिसान की मौशी सिफारती सता पर जो लेवल है उस हवा काफी अच्छे महाल में मिटिंग्स हुई हैं, इसके साथ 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 सदर ममलेकत ने आज इसी पैक अथारिटी ओर्डिनेस पर दस्तखत किये हैं, होगा क्या इस हावाले से बात करेंगे हैं, हमाज साथ स्टूडियो में हमें जो आइन किया है, हुसैन थिबू साथ न करेंगा पहले में, जिस तरह से वजीर आजम इमरान खान का दौराचीन, वहां पर गए हैं, मजीशियत के हवाले से बात हो रही है, मेटिंग्स हो रही है, दूसरी जानब साथर ममलेकत ने ओर्डिनेस पर दस्ताखत कर दिये, क्या, मैं वही सवाल करूंगा, क्या इंतिज किसी चीज़ का मजीद सर्माय कारी के दरा जो पैसे आने का कुछ था? नहीं, देखें, मैं इसमें गुजारिश कर लू ना, के वजीर आजम साब पहले यूएन में गए, वहां पे जबरदस स्पीश दे दी, हमने उस पे भी 15-20 दिन अच्छे तरीके से उसको इज़ाय किय अब वजीर आजम साब को आज अच्छा अच्छा पहां पे प्रोटोकॉल मिला है, वह सारी चीज़े हुई है, अब वहां पे जो उन्हों ने इस्पीश दी है, वह भी बड़ी जबरदस स्पीश है, उस पे भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, अच्छा, बेसिकली आप अग जब हमने आइग्रिमेंट किया था तो वह एग्रिमेंट 45 अब डालर का था, फिर हम उसको बढ़ा के बढ़ा के अभी तकरीबन वह 53 पे पहुंच आए, अच्छा जब पहले यह गवर्वर्मेंट आई तो इनको यह इफ एंड बट लगा, जिस पे अभी रिसेंटली हमारे इकराम सेगल साब का एक ग्रूप है, वो हमारा कलब है, उसकी मीटिंग बलाई थी, तो उसमें चाइनीज इंबेसीडर था और उसने चिछा, लोगों ने भी उससे बड़े सवाल किये कि भाई, आप हमें वीजा ही नहीं देते हैं, इंपोर्टर को और आप इंडिया को फे एक रिफाइनरी दे दी, यूएई को, अच्छा जब आप सौधी अरब को इन्वाल करते हैं तो समझो डारेक्ली अमरीका इन्वाल हो जाता है, सौधी अरब और अमरीका का आपस में इतना गहरा गटजोर है, कि सीक्यूरिटी भी सौधी अरब की अमरीका के जिमेंदारी ह के हम आपका काबा जो है आपका किबला जो है उसकी सिक्यूरिटी की जिमेदार भी अमरीका है उन्हें उसको आइग्रिमेंट के तरह दिया हुआ है तो लहाजा फिर यहां पे आके चाइना थोड़ा सा शेक हुआ कि भाई आप किस तरफ जा रहे हैं अमरीका की तरफ जा रहे या आप हमारी तरफ से जा रहे हैं जब हमने देखा कि नहीं अभी हमारा इधर ही काम चल सकता है क्योंकि वहाँ पे हमें प्रोटोकॉल मिलता है वहाँ पे हमें जहाज मिलता है कि आप हमें यह ले लें जहाज चले जाएं लेकर वोट नहीं मिलता ये अगर तक्रीर अच्छी है तक्रीर बुरी भी होती उसका कोई फाइदा नहीं था अगर हम 19 अगस को जो हमने वहां पे रिजलेशन पेश किया तो 58 कंट्रीज में से हमें सिर्फ 16 वोट चाहे थे जो हमें नहीं मिले वो हमारे लिए बड़ा लमहाए फिकर था कि हमारे जितने भी लोग हैं हमें भाई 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 तो बोलते हैं लेकिन वोट नहीं देते हैं तो लहाज़ा बात यह हमारे मुल्क में इसके उपर इतना तमाशा सा बर्पा हुआ है अदर्वाइज यह 73 कंट्रीज में यह थोड़ी साइन हुआ है यह तो पहले मुशरप साब ने स्टार्ट कियो हुआ कि किसका लैप्स था कहा से इसमें परशानिया बेलागी है क्या लगए आपको पाकिस तरफ जा रहा है सीपेक को लेकर अच्छा पहली बात तो यह है कि सीपेक को समझते है कि है क्या सीपेक तो यह बात हमें समझ में आ जाए ना उसके लिए क्या है कि चाइना पहले सी के थरू बेजता था जो उसकी कास्ट में तकरीबन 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 दो सो परसंट का फरक आएगा जो आप रोड के थरू जाएगा तो वो नेटवर्क पूरा दुनिया में फैल आए और आप जह अंदर हैं जो चाइना पाकिस्तान एकरा में कोरीडर है जिसके तहट जो गवादर का पोर्ट है वो चाइना का सबसे बहतरीन पोर्ट होगा पाकिस्तान कितना फाइदा उठाएगा इससे क्या लगता तो पाकिस्तान सिर्फ उससे रोड बनेगा पाकिस्तान दूसरी बात ह कि उससे जैसे आज वजीरियादम साब ने का कि आप इन्वेस्टर्स को बलाएं, दूसरा क्या करेगा, टोल टेक्स लेगा, पाकिस्तान का और इसमें क्या फायदा, पहले तो ये बात समझ नहीं है, भाई रोड बन रहा है ना, आप सीपेक, सीपेक, सीपेक को समझाएं हमें रोड बन रहा है ना, दूसरी इन्वेस्टर्स को यहां तक मैं समझाऊओ, हम सिरु एक रोड में खुश हो रहे हैं, पूरी दुनिया खुश हो रहे हैं, सिरु रूड बन रहा हैं, तिजारत के मवाक्य आ रहा हैं, आएंगे लोग तिजारत करेंगे, कम आएंगे, सरुमा हमें फकर है कि Pakistan people's partner ने सीपेख का माइदा किया है 2013 के अदर अचा सीपेख का अशल जो हमारा कोलेशन में जो पार्टनर था वो चायना था मजूदा हुकूमत ने क्या किया मजूदा हुकूमत ने कुछ जुगों पर जो है वो आपके यह क्या चल रहा है? इसी तर्म्यान बात य fantasy अम्हें की बरतानी नभी दी हमें आप coalition में ले ले लें. strong की तर yak सब्सक्राइब करें तो सीपेक का रूख ही चेंज होगी हमारे दो चीजे नहीं से यह थी एक कि आपने हमें सीकुरिटी प्रवाइट करनी है कोई भी मुल्क अपने अपने किसी आदमी का सोधा नहीं करेगा किसी मुल्क में जा और मारा जाए तो पहला हमारा माईदा था कि कि आप हमें सीकुरिटी देंगे दें सीपेक साइन होगा तो यह पहले माईदे की शिक थी जिसके अंदर हम ने पाकिस्टन प्यूस पार्टी ने जो है वो क्लीन किया और काफी हद तक बेतर हुआ उसी दिन मिया साब आए तो मिया साब ने ऑपरेशन बेतर हुआ या पूर अचीज बसों से उतार के गिंती करके थंबी लगा के मारा गया बात देगे ना बात यह कि सबसे पहले तो जाने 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 चाइना ने इसके ओपर भी इतिजाज किया यहाद अब तक नहीं हुआ दो हज़र चौबिस तक अगर है जैसे कि अभी आपने वदा अचीज थे करना जो कि अब इनको याद आया जब वह निकल गया ताम तो अब इनको याद आत है फोड़ द quindi हो जाते हैं अब इनको समझ आया कि सीसे को हम लेगों ने क्लन करना है पहले नो का जी टेकसस लगाते हैं पैसा आये का तु तो यह जो बारहल नकाम हो घया फिर क जुझाके में आप के अब स्टाविक्त सेफट सेफकर होगा तो यहाट भी कि QQue समय कर इसHe nog करज हो जया पी टे आई यहीं हो कहीं कहां सब्सक्राइक जिस तरह थे ख्रக्ते है इतने उसका हरे हालाद में हम लोगों ने शुरू की हुकूमत अभी है रहे हैं कि फिर आपनी दो हुट का कविकर पास सिर्फ चलाने सिदी मुन्ट के बार процесс कि जहां तक थी करिकर में इनसान सोचता है कि शायद कुछ तो होगा, इतना तो कोई भी अपने मुल्क को लूट नी सकता है, जिस तरह ये लोग लूट के गए, कि आपके बास सिर्फ दो हफदे का खरचा रह गया है, मुल्क चलाने के लिए, तो जो गैप आया है, वो सिर्फ इसलिए है कि फाइनेशल करजा कर जाएगा, लेकिन जो सीपैक में गैप आया ता, वो इसी वज़ा से आया था कि हमारी एकानोमी बहुत बरी हालत में थी, अब चूड़ी चीज़े बहते हैं चाइना के पास, और वहां जाके, हमारा मकस्त क्या है जाने का चाइना? यही है, कि उसको दोबारा से इस चीज़े लेकर गए हैं, क्या कुछ फाइस लेकर गए हैं, कुछ पाइस लेकर गए हैं, देखें, बहुत कुछ होगा डिसकस का डिक लिए, मुझे बिलकुल उस तरह नहीं पता अंदर की जाहरे जो चीज़े हैं, लेकिन मैं यह समझती कि अगर दोनों गए हैं, खांसाब भी गए हैं और आर्मी चीफ भी गए हैं, वजिर खार्जा तो खेसात ही होते हैं नामले उनके, लेकिन आर्मी चीफ का साथ होना एक बहुत बड़ी इंडिकेशन है, कि वो दूसी तरह से से क्यूर करना चाहेंगे पाकिस्तान को और ये तो अब इन्शाला कोई ऐसे मुश्किल नहीं होगी जो चीजें डिले होगी थी या होने वाली है या कुछ इस तरह का था वो चीजें हम स्मूद्ली चलेंगे अगर श्मूद्ली चलेंगे तेबस आपकी तरह आँगा खान सबका दौराची कि कितना कामियाब हो जाएगा सी कि तनाजल पैप को लेगे किया कामियाब हो सकती है कि थोड़ा सी पे को और डिफाइन करता हूं सी पे क्या है सी चाइना चाइना पाकिस्तान एकनामिक कोरिडर देखें इसमें कोई कोलेशन पार्टनर नहीं हो सकता पहले तो यह बात समझ लेगे इसमें इन्वेस्टर आस इस वक्त करदा था वो सीपेक में कैसे उतरता ये इस पे एक कैसर बंगाली ने एक आर्टिकल लिखा था सीपेक इस नाट गेम चेंजर इस गेम ओवर उस पे मैं उसे एगरी नहीं करता बट उसमें उसने फेक्ट्स अंड फिगर्स ये दिये थे कि आज तक तो हमें गवर्मि बाट इनने ने बताया, ना पीप आडी ने बताया, ना नून लींग ने बताया, न यह जो मदीने वाली रियासते, इन्हों ने बताया ये कैसर बंगाली ने अपने आर्टिकल में लिखा, जिसको मैं कर LIKE मैं कर रहा हां, मैं deny ILE कर रहा हो, उसने का है कि हमारा agreement ये है कि भी हैं कि दूसरी बात अब आते हैं वजीर्याद्म साब की स्पीच पे व हाँ जे वजीर्यादम साहब ने पहली स्पीच दी है कि जो चार ill car so आद्मी हो को आप ने जाला है । आपने को सिटिंग के वजीर्यादम साब अपनी को यह एंडिकेशन कि May भी सेटिंग डा सथ हमारे साथ है। मैं इंको डाल सकता हूं उन्हों ने दूसरी बात कही हम डिक 222 की डिक्रत त् Hollब में दूस्क्रत करें ने उन्ष सदॉत है। थाורомBeat couldal है। अपने अपने लोगों को एंडिकेट किया। देखें वहाँ पर के दूसरी जगों पे यह मिलते हैं इनकी भी अपनी बिजनसमेनों की भी तो अपनी एसोसियेशन होती है न कि यह बस ऐसे थोड़ी है को गलोबल ब्लेज में वह आपके तहत कुछ भी उनको खबर नहीं होती तो जो इस वक्त आप बिजनसमेन जिस त्रेट में हैं इसमें तो भाई रूस रेगुलेशन तो बनाएं ना चाहिना में मिड़ा तो करने दे ना मुझे बात तो करने दे पिर आपको जो भॉलने काईगे जो बोलना है आप पूरी तरस्म अब आप प्राब्लम क्या है आपने जितने भी लोगों को उठाया है सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए आपको लेजिसलेशन बनाना चाहिए मैं इस पे एगरी हूँ का आप चाहिना जैसे रूल बनाए लोगों को अच्छा वजीर आजम साब ने फिर एक और बात कही हूँ उस स्पीश में ने कहा कि जी मैंने अभी सुनाएं कि आपने किसी मेर को उठाया और उसके मेर के इस घर से इतना बड़ा सूना मिला और आप उसको पांग दिन के अंदर उस तो आप लेजिसलेशन करें ना फिर आपने तो सब लोगों को उठाया है नवे दिन तक तो आपने ये नहीं साबित किया कि रहना सनावला से मेरी कोई सेंपटी नहीं आपने ये भी नहीं साबित करना चाहिए है और जो सिटिंग हुकोमत है उसको करना चाहिए क्योंके सिरों में डाल देने से बात नहीं बनती जिस cảफा उखना हो मैं इसतर्फती तो WILL करनने अकरने है निल्गुकु उतschaft तो नहीं मैं कह सकते क्या करेंगे क्या की नहीं की लेकिन में चैस्प्राइबी मे किया पंसी हो रहा हैं जहां तक इनकी बात है ना या बाकियों की भी किया पांसी की आदत पड़ गई हमें पता यह नहीं होता कि करफ्चन है माली को دेख ले अगर उसको चाहर देन देखेंगे तो वह तही सफाइयद करनी जाएगा, ति माड़ी को देख ले हैं, तो हम अवि पता ही नहीं हैं कि हम असल में करप्शन कर रहेंगी हैं, यह हमारे अंदर इन ग्रेन में जा चुकी है चीज्ज्जा यहानि 90% रोग में से करपने हैं, और आधी भलत नहीं है, खान साथ नहीं हैं, आधी गलत नहीं हैं, खान साथ गलत नहीं हैं, तो नहीं हैं। रास्ते में गन लेके खड़े हो जाते हैं तो उमीद है ना खान सब को उमीद है कि हम बना के रहेंगे मदीने की रियासत, क्यों ने बल्कुल बले 40 साल लग जाए 50 साल लग जाए नहीं सब मलेशिया जाते है कि मैं मलेशिया जैसा रूल ओफ ला लेकर आऊंगा पर लेकर आऊंगा तो पते हैं ना उनका सोचा वानो ना पाइसा पाइसा ला लेकर आऊँगा बात यह के अंदर भी जब चोरों डाकों को बंग गिया ना तो उससे पहले सबसे पहले आवाम को रिलैक्सेशन दिया तंखाए डबल की फिर करफशन के ओपर फिर उनने सदाय मी दी यह यह तो हालत यह कि यह तो कटे मुर्गी अंडे इनसे बार ही निकार यह तो यह तूझे तमाम चीज़ें थे बहतर करें रहेंगे पुरूब़ थे ही लिए और मधिने कि रहरेंगे म्यूमा थे उने कावा बनागाओ कि आपकी फालंगा धर्षप्प्रडी कbersा ही मैं आपकी पर्श्पाडी कितरा हूगा थी आर विपर्थ पर्ट्डी ऱैंके जारी 캬 कर यह तो पहाँ प्रम Corps I mean the people party is the group party as ailey की बाला दस्ती भी यकीन दखती है 27 तारीक को इन्हों ने एलान किया है अब हमने यह एलान पेले भी देखे और रहलाना हुए और लोगों ने धरने भी दिया अगर आपको धरना याद हो इनका 126 दिन का कौम को जो बिenne Human सजी को ऐनीमगूण ब दुओता है अब हम एक हैगी दो घरने म Testing हो करते आफ हूं के सब्सक्ता सांउ कन हुड़कि कर चाये है ति क्योंट दो दिन अब्जक्टिव दी है खान साब का इस्तीफा हुकूमत को घरजाना पड़ेगा फौर इंतेखाबाद पीपस पार्टी का क्या मुद्दा है यह उनका अपना हमारे यह कभी इस्तांस नहीं रहा हम कहते हैं जो आया है वो चोड़ दर्वाजे से आया है जो लाने वाले आप तो यह बेनकाप खुद ही होते जा रहे हैं आप तो यह खुद ही खुल-खुल के सामने आरे एक में एक साल चार मीने में जो इन्होंने डिलीवर कर दिया को मु पारिम्मेंट को लांते बेज़ेंगे और पारिम्मेंट पे रगए रेडियू के पाकिस्ताण को तर्फोड जैंगे और सुप्रीम कोर्ट के बार धिए और कच्छे बार में बिलाय ऐसा घरी plans राकर आल कमें चैनले ने जा रहे हैं और उन्हों ने तीन पॉइंट्स उन्हों ने रख दी है पीपस पार्डी भी कह रही है इस साल के आखर तक पीटी आई नहीं गई तो हम भी करेंगे क्या वाकी जाएगी मौजुदा हुकुमत तो नहीं जाएगी ठीक है दूसरी बात यह कि मौला ना साब धर करूंगा कि धरणा नहीं देना चाहिए इस कवर्मेन को स्ट्रिंटन करना चाहिए पाकिसतन के खातर करना चाहिए वजीराएदंस हाब को सबसे पहले तो debe chor को बड़ा बनना चाहिए वह इन अप अब देखें जा रहे ना वहां पे तो आप सबसे मिनिट्स ले कि मैं आप यू-एन में जा रहा हूं, मैंने क्या बात करनी है, आप चोरों को भी पकड़ें, हम आपको नहीं मना कर रही हैं, लेकिन चोरों को पकड़ें थूरूरु रियासत के, थूरू कूर्ट अप जस्टिस ते, इन खांद आप कहते हैं कि मैं परची वाला वजीरादम उनको त्यार करके कश्मीर में भेड़ेगा जहां पे आपको प्लेप साइट करना पड़ेगा ये टॉपिक फिर हमारा चीज़ जाएगा तो मैं मैं ये गुजारिश करूँगा कि धरने पे धरने पे दूसरा सवाल अपसे इसे पे करूँगा एक तरफ मुस्लिम लीग नून क कि यहां पे कोई भी ऐसी ऐमेत है और इस वक्त जो गौर्ड आम जो आप पोजिशन लीडर है ना वो अभी चार हैं कि इनको इस पेस दे जो मैं समझता हूं ये मेरी ऑपीनियन है मेबी आम रांग वो कहरें इनको इस पेस दे दें कि ये और खुल के आ जाएं जो अंदर की अब उसका अगर आप कंपेरजन करें बुज़दार से तो जीरो परसंट है ना तो मैं नहीं समझता कि ये जो पीपस पार्टी है और नून लीग है ये मौलाना साथ है या नहीं है इसी पर पुछले दें खेल्दा साहब है मने मुस्लिम लीग नून से आपका तालुग है बहुत शुक्री आपका प्रोग्राम के लिए वक्तेने के लिए क्या वाकिरी नून लीग में कोई फारवर ब्लॉग बन रहा है शेख रशी साब ने भी आज कुछ इंडिकेशन दी है कि अगर शेबाज शेरी साब खुल के सामने आ जाए जाए और उना कैदत से माजरत कर लिए क्या चल रहा है मुलादा साब के साथ हैं आप लो मुगेरी साब बड़ी महरबानी है आपने काल पे लिया और आप अधिल्दा साब मुगेरी साब चुट्टियों पे गए में विकेशन बरहनी गए मैं मुताहिर जलीज हून की जगा प्रोग्राम कर रहा हूँ हलो हल खुल के सामने आएंगे शेखरशी साब ना जो बात करी है देखें मुगेरी साब बात ये के हमारा जो पीमलन की सी सी का इजलास हुआ था उसके बाद हमारा एक डेलिगेशन है अमरे पार्टी के जनल सेकरेटी हैसन एकपार की क्यादत में गया था मुलाना फजर्यमान ने 27 अक्टूबर की डेट ऐलान कर दिया था हमारी दर्फास ये थी कि आप ये नॉमबर तक और जॉइंट अपोजिशन को ऐलान करें और नॉमबर में करें तो बेरार खेह से मुलाना साब ने ऐलान कर दिया है हम उस ऐलान का खेह मगदम करते हैं अब कल जो है न अवाज शरीफ साämän अखरी होता है और जो उसका अनाॉंसमेंट है वो पार्टी के तदर सेधर शरीफ साथ करेंगे कि इसमें कोई दो राय नहीं है न कोई ऐसा एक अगर कसी की पार्टी के इंदर या सेंट्रल एक्ट Message Committee के अंदर क ahorita मैती व सेंट्रालपे इस ऐसके इतर det красив अभर फैas को नुषान को नुक्साइं नुषाम दिया है इसका मशचित को तबाग दिया है जिस भ़ उस्ट पुर्त-पा नुषा कर दिया मुल्क की सलमेती इसे हमें की स्टेक परी यह जा ज़ा है तो इन सारी चीजोंसे ऑम आजादी चाहते हैं और हम रुमाजदी मार्च के इनाइट वी करते हैं मगर इसका प्रमली अनाउन्स पार्डी के अर्डार्शिशिन के अविरणीं ठीक, पार्डी एक विर झाएज्ड वे उत्कशला होगा। द्वने को टैकल कि लिए ईध़ जाज को टैकल करें या जादी मार्च को टैकल को को ने दें कि खान देंका कंटेंगी कुन बेहा काओ कि थनिक भी आप कान तेढ़ ड़ि साथि कर हैंगे." कुन देंगा 풉 और खान खान के कहना खाथ? पारडी अपना एहतिजाज करने जाएगी कि इस साल के आखर तक अगर मौजुदा हुकूमत नहीं गई तो पीपस पारडी भी उटती भी नजर आएगी दूसरी जाने दौरा चीन खान साब का वो कामयाब होगा या नहीं होगा ये वापस आने के बाद पता चलेगा और वो क हावालात के जवाबात आने वाले वक्त के साथ ही मिल सकेंगे प्रोगैम का अब खत्म होए मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए अजाज़त कल फिर हाजर होंगे नहीं मौजू के साथ अलाँ आफिस